Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, जब कोई व्यक्ति थका रहता है मानसिक तौर पे और शारीरिक तौर पे, तो वो चीज़ों को भूलने लगता है, कंफ्यूज होने लगता है। और ऐसा अगर अमूमन हो तो ये काफ़ी बड़ी समस्या हो सकती है। आप नॉर्मली अपना काम जो कर रहे हैं वो अच्छे से आप नहीं कर पाते लैक ऑफ कंसंट्रेशन के कारण। तो आज मैं एक ऐसी बेहतरीन Homeopathic Medicine बताने जा रहा हूँ, ये सभी प्रॉब्लम आपकी वो ठीक कर देगी। तो चलिए आज हम Anacardium Homeopathic Medicine के बारे में सब कुछ जानेंगे। video को आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, बने रहिएगा। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है, प्लीज़ video को लाइक करिए और चैनल को subscribe करिए। आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मेरे email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com पे आप कुछ भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैं किसी को व्हाट्सएप नहीं करता हूँ, कॉल नहीं करता हूँ और ना ही मेडिसिन भेजता हूँ। तो प्लीज़ आपको मैसेज सेक्शन में अगर कोई फेक अकाउंट से मैसेज आए ऐसा तो उसे इग्नोर करिए, बिल्कुल भी उस चक्कर में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे ईमेल बस कर सकते हैं। चलिए चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, Anacardium ये प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट है, नट प्लांट है। और प्लांट को देखकर आपको एक प्लांट की याद आ रही होगी और वही है जो आप सोच रहे हैं वही है। तो मुझे बताइए कि आप ये खाते भी हैं शायद, तो मुझे ज़रूर बताइएगा मैसेज सेक्शन में कि इस प्लांट के नट को आपने खाया कि नहीं खाया और उसका नाम क्या है। बहुत कॉमन है और आपने ज़रूर इसे खाया होगा। चलिए Anacardium के बारे में जानते हैं। सबसे पहले जैसा कि मैं हमेशा आपको जानकारी देता हूँ, पहले इसका एक्शन, उसके बाद इसके की सिम्टम्स बताऊंगा, आप कैसे यूज़ करें, किस प्रॉब्लम में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, ये जानकारी दूंगा। दोस्तों इसका एक्शन, दोस्तों ये थकान को कम करती है, ख़त्म करती है। तो चाहे वो मानसिक थकान हो या शारीरिक थकान हो, तो आपके दिमाग में असर करती है और आपके मानसिक थकान और शारीरिक थकान को ये ठीक करती है। कैसे करती है? जो अच्छे हार्मोन्स होते हैं, जो आपको सेरोटोनिन जैसे हार्मोन्स जो होते हैं, जो आपको खुशी देते हैं, जो थकान से आपको बाहर निकालते हैं, ऐसे हार्मोन्स को रिलीज़ कराने में ये मददगार दवा है। तो जब ऐसे हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं तो आप मानसिक तौर पे जल्दी नहीं थकते, ना शारीरिक तौर पे जल्दी थकते, ना ही आप कंफ्यूज होते हैं और ना ही आपको मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम होती है और ना ही आप जल्दी जल्दी भूलते हैं। तो मोस्टली ये थकान को ख़त्म करती है, वीकनेस को ख़त्म करती है, मेंटल वीकनेस को मोस्टली, लेकिन शारीरिक वीकनेस को भी साथ ही साथ। इसके अलावा इसके एस्पाज्मोडिक एक्शंस भी हैं, मतलब ये पेट में असर करती है और पेट में जो मुरेड़ होती है उसे ये ठीक करती है। पेट का दर्द अगर किसी को है रेगुलरली उसे ठीक करती है, बार बार मोशन हो रहा है तो उसे ठीक करती है। और आप जब कुछ खाते हैं तो थोड़ा आराम लगता है, लेकिन मोस्टली आपको दर्द वो बना रहता है। तो पेट के दर्द के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, इसीलिए ये पीरियड्स में जो दर्द होता है उसमें भी दी जाती है ये दवा और उसके लिए भी ये बहुत ही बढ़िया दवा है। लेकिन मेनली ये दिमाग में असर करती है और आपके दिमाग की थकान को ये ठीक करती है। तो ये था इसका एक्शन। अब चलते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स, लक्षण की तरफ। तो दोस्तों, इसका जो मेन लक्षण है वो माइंड से रिलेटेड ही है और पहला लक्षण यही है कि ये थकान को ठीक करती है। जो व्यक्ति बहुत ज़्यादा थके रहते हैं मानसिक तौर पे, शारीरिक तौर पे, उन व्यक्तियों के लिए ये दवा सबसे effective medicine है। तो अगर कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा थका हुआ है मानसिक तौर पे, शारीरिक तौर पे और बहुत जल्दी थक जाता है, तो वो स्वाभाविक बात है कि वो अपना एकाग्रता नहीं रख पाएगा, किसी भी चीज़ को एकाग्रता से नहीं समझ पाएगा, नहीं देख पाएगा और उस कारण से वो भूलने लगेगा। मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम होती है। तो मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम Anacardium में बहुत ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि फ्रिक्वेंट मेमोरी लॉस होता है। कहीं कुछ चीज़ रख दी है तो वो भूल गए, या कुछ कर रहे हैं तो चले आए, या गैस खोल के चले आए, <laughs> गैस चल रही है, या आप कोई की रख दिए वो भूल गए। तो ये सब जो छोटी-छोटे मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम होती है और जो बड़ी मेमोरी लॉस की प्रॉब्लम होती है, जैसे आप पढ़ रहे हैं वो भी भूल गए, क्योंकि आप जल्दी थक जाते हैं और जल्दी मानसिक तौर पे थक जाते हैं, तो जो पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं लेकिन वो याद नहीं होता है। तो अगर ये सब आपको लक्षण महसूस होते हैं, एक बार Anacardium ज़रूर यूज़ करके देखिए। इसके अलावा इसके पेट के लक्षण हैं, तो आ, किसी को भी अगर पेट में मरोड़ हो और थोड़ा सा वॉमिटिंग जैसा सेंसेशन हो, पेट में दर्द हो, लेकिन एक प्रमुख इसका लक्षण है कि जैसे ही आप खाना खाते हैं, एक तो भूख नहीं लगती और जैसे ही खाना खाते हैं तो और तेज़ी से आपको भूख लगने लगती है और जैसे ही खाना खाते हैं वैसे ही पेट का दर्द आपका ठीक हो जाता है। तो अगर ऐसा कुछ हो तो ये दवा बहुत ही effective medicine है। इसके Skin के सिम्टम्स भी हैं। Skin के सिम्टम्स रस्टॉक्स से बहुत ज़्यादा मिलते हैं। Itching, urticaria, redness, red spots और रेड इरप्शंस में ये बहुत ही effective medicine है। इसीलिए कभी-कभी अब अगर सिंगल डोज रक्सटॉक्स का किसी पेशेंट को प्रिस्क्राइब किया आपने और सिंगल डोज के कारण रक्सटॉक्स ने कभी एग्रावेट किया है, वैसे मैंने तो नहीं देखा लेकिन लिखा हुआ है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि रक्सटॉक्स ने एग्रावेट किया है, तो आप उसी सिम्टम्स को देखते हुए, क्योंकि Anacardium से वो सिम्टम्स बहुत मिलते हैं, तो आप Anacardium देंगे तो रक्सटॉक्स एंटीडोट हो जाएगी और Anacardium से पेशेंट ठीक हो जाएगा। तो रक्सटॉक्स की एंटीडोट है स्किन Disease में, सब में नहीं, स्किन डिसीजेज में रक्सटॉक्स की एंटीडोट है Anacardium. इसकी मॉडलिटीज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन खाने खाने से अगर पेशेंट को आराम लगता है तो ये मेडिसिन बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये थे इसके की सिम्टम्स। अब चलते हैं किस प्रॉब्लम में आपको यूज़ करना चाहिए और कैसे आप इसे लें। तो दोस्तों Anacardium, जैसा कि आपको मैंने बताया कि थकान के लिए, खासकर मेंटल वीकनेस के लिए, खासकर memory loss के लिए और जो सिम्टम्स मिलते हैं उसके लिए Anacardium बहुत बढ़िया दवा है, क्योंकि ये ज़्यादातर दिमाग से रिलेटेड, मेंटल सिम्टम से रिलेटेड आप मेडिसिन इसको देंगे, थोड़ी हायर पोटेंसी में दीजिएगा। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि 200 सी एच पोटेंसी में Anacardium दीजिए। तो बड़ों को आप 200 सी एच पोटेंसी में Anacardium दो बूंद सुबह सुबह लेना चाहिए। एक एक दिन छोड़ के भी ले सकते हैं, डेली भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है Anacardium ओरिएंटलिस, दो बूंद सुबह सुबह 200 सी एच पोटेंसी में। बहुत ही effective medicine है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। इसके साथ मैं एक चीज़ रिकमेंड करता हूँ, कालीफॉस सिक्स एक्स भी लीजिए, छः गोली सुबह दोपहर शाम, और अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। बच्चों को देना है, हालांकि बच्चों में ज़्यादातर मेंटल वीकनेस नहीं होती है तो ये मेडिसिन ज़्यादा फ़ायदा नहीं करती। हालांकि और सिम्टम्स देख के काफ़ी सारे लोग Anacardium बच्चों में देते हैं, लेकिन एक जो मेन सिम्टम है मेंटल वीकनेस, मानसिक थकान, ये बड़ों का सिम्टम है, बच्चों में मानसिक थकान होता नहीं है। तो मैं ज़्यादातर बच्चों में देता नहीं हूँ, लेकिन अगर आप देना चाहें तो Anacardium आप थर्टी सी एच पोटेंसी में दो बूंद सुबह सुबह एक बार, सप्ताह में एक बार दे सकते हैं। कालीफॉस उन्हें ज़रूर दीजिए सिक्स एक्स पोटेंसी में चार गोली सुबह दोपहर शाम। तो मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, खासकर मानसिक और शारीरिक थकान के लिए। तो Anacardium ज़रूर आप याद रखिएगा हमेशा के लिए, शायद अभी आपको याद रहेगी भी। और मुझे मैसेज सेक्शन में मैसेज करिएगा कैसा लगा ये आपको समझाने का तरीका, और साथ ही साथ आप ये भी मैसेज करिएगा कि ये प्लांट आपने कहाँ देखा है, शायद ये प्लांट का जो नट है वो आपने खाया भी हो तो ज़रूर बताइएगा, बहुत कॉमन है, ज़रूर मुझे बताइएगा। आशा करता हूँ कि आपको ये video अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का subscribe का बटन दिया गया है तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे channel को subscribe करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस video को शेयर करिएगा, और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा इस video को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.